नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ रेलवे का एक दिग्गज कंपनीज के बारे में, जो टोटली सेंट्रल गवर्नमेंट का कंपनी है। ज़्यादातर हिस्सेदारी इसका गवर्नमेंट के पास है। तो आज इस कंपनी के बारे में बात करूँगा। इसका प्राइस रेंज अभी भी आपको पेनी स्टॉक जैसे लगेंगे, मगर इस कंपनी में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है फ्यूचर के लिए। तो आज इस कंपनी के बारे में बात करूँगा, साथ ही साथ कंपनी का क्वार्टर टू का रिजल्ट भी आज के दिन पब्लिश हुआ है, ज़बरदस्त कंपनी ने परफॉर्मेंस किया है, तो उसी के बारे में यहाँ पे बात करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको daily basis stock market information चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो देखते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न के ऊपर आ चुका हूँ। आप देख सकते हैं कंपनी का जो नाम है वो है RVNL, जो शॉर्ट नेम है। एनएसई साइड में आप जाकर ढूंढेंगे तो आपको RVNL नाम के शेयर को ढूंढना होगा और जिसका नाम है रेलवे विकास निगम लिमिटेड। तो रेलवे विकास जो है वो टोटली रेलवे कंपनीज है और ये जो कंपनी है इसका जो मेन काम है, जितने सारे बिल्डिंग है, जितने सारे इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके ऊपर जितने सारे ब्रिजेस है और जितने सारे कंस्ट्रक्शन के काम होते हैं वो टोटली RVNL देखते हैं। तो RVNL आप बहुत सारे जगह पे देखेंगे मेट्रो का काम हो रहा है तो वो भी वो भी RVNL कर रहा है। मेट्रो का जो कंस्ट्रक्शन होता है वो भी RVNL कर रहा है। तो ज़्यादातर RVNL रेलवे सेक्टर और जित रेलवे का जितने सारे सेक्टर है उसमें काम करते हैं। और इस कंपनी का सबसे बड़ी जो बात है वो है कंपनी टोटली गवर्नमेंट सेक्टर से बिलोंग करते हैं, मतलब इसका हिस्सेदारी ज़्यादातर गवर्नमेंट के पास है। तो आप इस कंपनी के ऊपर स्टडी कर सकते हैं। तो इस कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ। कंपनी का प्राइस रेंज अभी देख सकते हैं करीबन करीबन थर्टी एट रुपीज़ है, मात्र थर्टी एट रुपीज़, इतने सस्ते में मिल रहा है। देखिए कंपनी का जो हाई था, पी टू का हाई था, आप यहाँ पे देख सकते हैं पी टू का हाई था forty four point eight zero, तो फोर्टी फोर से डायरेक्ट थर्टी एट। देखिए आपको मैं एक मंथ का चार्ट पैटर्न दिखा दूँ, सॉरी पाँच दिन का चार्ट पैटर्न दिखा दूँ, तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको गिरावट देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए फोर्टी थ्री से डायरेक्ट यहाँ पे फोर्टी करीबन करीबन थर्टी फाइव तक आ आ गया था। तो यहाँ पे आपको करीबन सेवनटीन टू ट्वेंटी परसेंट का डाउन टर्न देखने को मिला। देखिए कोई भी एक छोटा स्टॉक में ट्वेंटी परसेंट छोटा हो बड़ा हो, ट्वेंटी परसेंट डाउन मतलब कंपनी में ज़बरदस्त गिरावट। देखिए आपको इतना गिरावट और इतना अपटर्न, इतना वोलेटिलिटी देखने का एक ही कारण है, वो है कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन। आप देख सकते हैं मात्र एट करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। आप छोटा सा कंपनी है, ठीक है, कंपनी का यहाँ पे बात करूँ तो कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो अच्छा खासा लगने के बाद ही एक बात मैं क्लियर करना चाहता हूँ, कंपनी अभी भी आपको एक डेटा में आपको सबसे पहले दिखा दूँ, यहाँ पे देखिए एट थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, मान के चलिए एक mid small cap mid cap type stock है, ठीक है, small cap and mid cap का मिड अंदर आते हैं इस कंपनी, इसमें इस कंपनी में ज़्यादातर आपको वोलेटिलिटी देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले कंपनी के क्वार्टर टू का रिजल्ट देख लेते हो, मतलब दिखा देता हूँ, उसके बाद आपको कंपनी के बारे में बात करूँगा। तो यहाँ पे मैं क्वार्टर टू का रिजल्ट के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे टोटल जो फिगर है वो करोड़ों में है, तो एक बार इस फिगर को आप एक बार चेकआउट करिए, उसके बाद आपको पता चलेगा कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए टोटल इनकम के बारे में बात करूँ, आप, आपको मैं हमेशा इस डेटा को दिखाता रहता हूँ। देखिए आप आ, मुझे ज़रूर बहुत सारे दोस्त कमेंट करते हैं, सर आप हमेशा क्वार्टर टू का रिजल्ट, क्वार्टर वन का रिजल्ट क्यों दिखाते हैं। देखिए आपको शायद मान लीजिए आप इस कंपनी में निवेश नहीं किए हैं, फ्यूचर में इस कंपनी का परफॉर्मेंस आपको देखना चाहिए, क्योंकि इस टाइप कंपनी में निवेश करना है और अच्छा खासा स्टॉक आपको आपका पोर्टफोलियो में रखना है तो आपको हमेशा अपडेट रहना चाहिए। तो अपडेट रहने के लिए आपको हमेशा वीडियो देखना होगा। देखिए मैं ये नहीं कहूँगा आप हमेशा मेरे वीडियो ही देखिए, आप खुद भी जाकर स्टडी करिए, गूगल में हर डेटा अवेलेबल है, आप जाकर सर्च करिए तभी आपको पता चलेगा। हाँ, आपके पास टाइम नहीं है, आप, आप पूरा दिन में मान, मान लीजिए आधा घंटा की एक घंटा आपका टाइम है, तो आप उस टाइम में कोई भी मेरे, मेरे वीडियो देख लीजिए, तभी आपको पता चलेगा कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस कर रहा है और आ, स्टॉक, stock market का अपडेट्स क्या है और न्यूज़ क्या है। तो मैं हमेशा हर, हर अपडेट, हर, हर न्यूज़ को यहाँ पे आपके सामने ले आता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का जो एक्स, मतलब कंपनी का इनकम है करीबन 4081 करोड़ का टोटल इनकम हुआ। पिछले क्वार्टर में 3093 करोड़ का इनकम हुआ था, पिछले सालों में 3200 करोड़ का इनकम हुआ था। तो ओवरऑल बात करूँ, यहाँ से भी आपको जाम देखने को मिलेगा पिछले सालों से, मगर यहाँ से भी आपको इस क्वार्टर में जाम देखने को मिलेगा और यहाँ से भी यहाँ पे अच्छा खासा इनकम ग्रोथ देखने को मिलेगा। देखिए RVNL जो है वो टोटली कंस्ट्रक्शन के ऊपर, रेलवे ब्रिजेस और ज़्यादातर ज़्यादातर कंस्ट्रक्शन के ऊपर काम करते हैं, वो भी रेलवे सेक्टर में। तो इसका फ़ायदा आपको फ्यूचर में ज़रूर मिलेगा, क्योंकि आप देख सकते हैं जितने सारे मेट्रो रेल रेलवे हो रहा है, जितने सारे रेल को बहुत इंडिया में सबसे ज़्यादा ट्रांसपोर्टेशन का माध्यम माना जाता है रेलवे। कि रेल, रेल जब बंद, मतलब रेल जब बंद हुआ था कोरोना के सिचुएशन के बाद, सबसे लॉस हुआ था गवर्नमेंट को, क्योंकि रेल से बहुत अच्छा खासा एक अर्निंग आते हैं। तो रेलवे सेक्टर में काम जो फ्यूचर में भी ज़बरदस्त होने वाला है और बहुत सारे प्रोजेक्ट आने वाला है, तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा इस टाइप कंपनी को होने वाला है। तो, तो ये था कंपनी का इनकम। उसके बाद बात, बात करूँ तो कंपनी के एक्सपेंस के बारे में। देखिए कंपनी 3800 करोड़ का एक्सपेंस किया, मतलब जितना इनका इनकम हुआ उससे देखा जाए करीबन 200 करोड़ टोटल एक्सपेंस कम, इनकम ज़्यादा हुआ एक्सपेंस के तुलना से। पिछले क्वार्टर में three hundred sorry three thousand six hundred crore था, पिछले सालों में 3000 करोड़ था। तो उसके बाद बारी आती है टोटल टैक्सेस की, जितने सारे टैक्सेस है उसको पे करना पड़ा। तो टैक्सेस पे करने के बाद कंपनी के हाथ में आते हैं टोटल प्रॉफिट। तो आप <clears throat> फॉर द पीरियड यहाँ पे net profit for the period भी देख सकते हैं, नहीं तो आप टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम भी देख सकते हैं। कोई भी एक डेटा देख लीजिए, आपको एक क्लियरिटी मिल जाएगा कि कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस किया है। तो मैं टोटल फॉर द पीरियड की बात करूँ तो करीबन 222 करोड़ का टोटल प्रॉफिट हुआ, जो पिछले क्वार्टर में था 211 करोड़, पिछले सालों में था 172 करोड़। तो यहाँ पे जो प्रॉफिट हुआ, देखा जा रहा है कि पिछले क्वार्टर के तुलना से थोड़ा सा थोड़ा सा प्रॉफिट हुआ, मगर पिछले सालों से कंपैरिजन करूँ तो यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ एक अच्छा खासा बढ़ चुके हैं। तो देखिए, कोई भी कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ कोई भी क्वार्टर में अप्स एंड डाउन चलते रहेंगे, आपको साल भर की देखना चाहिए। खराब सिचुएशन में, मतलब जब मार्केट गिरावट है, कोई भी पैनिक सिचुएशन आ गया, उस टाइम में कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस किया, उसके ऊपर आपको हमेशा नजर रहना चाहिए। देखिए, अच्छे वक्त में तो कोई भी बिजनेस करके चला जाता है, मगर खराब टाइम में कोई बिजनेस कर रहा है मतलब उस कंपनी का बिजनेस मोनोपोली बिजनेस है, उसका काम होने ही वाला है, कुछ भी सिचुएशन आ जाए फिर भी वो काम करते रहेंगे। इस टाइप कंपनी में आपको हमेशा निवेश करना चाहिए, तभी आपको एक अच्छा खासा फायदा मिलने वाला है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का ईपीएस के बारे में बात करूँ, अर्निंग पर शेयर में का बात करूँ तो यहाँ पे ईपीएस थोड़ा सा मुझे कम देखने को मिला। यहाँ पे देख सकते हैं 1.07 पिछले क्वार्टर में था, 1.01 पिछले सालों में था 0.83। तो कंपैरिजन टू यहाँ पे ग्रोथ जरूर हुआ है, मगर ईपीएस बहुत कम है, क्योंकि कंपनी का प्राइस रेंज भी आप देख लीजिए थर्टी एट रुपीज़ का प्राइस रेंज मान के चलिए, तो इतना कम प्राइस रेंज में भी एक रुपया आपको अर्निंग दे रहा है, मतलब एक बड़ी बात है। जिसका फेस वैल्यू दस रुपया है तो दस रुपया आपको निवेश करके एक रुपया मिल रहा है, मतलब अच्छा खासा एक तो फायदा मिल रहा है, जरूर मिल रहा है। तो इस टाइप कंपनी में आपको हमेशा आ, बने रहना चाहिए, क्योंकि कंपनी का परफॉर्मेंस मुझे हमेशा फाइव स्टार रेटिंग वाला परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। तो कंपनी के बारे में बात करूँ, कंपनी अभी मैं पहले ही बता चुका हूँ, एक mid cap and small cap type company है। इसका पी ए रेशियो बहुत लो लेवल में है, क्योंकि इसका प्राइस रेंज इतना लो लेवल में है, तो इसलिए पी ए रेशियो भी आपको लो लेवल में देखने को मिलेगा। इस टाइप कंपनी ज़बरदस्त यहाँ पे डिविडेंड देते हैं, 1.14% का डिविडेंड दे चुके हैं। कंपनी का बुक वैल्यू 24 है, तो बुक वैल्यू मुझे हाई लग रहा है। कंपनी के पास कैश देखिए 981 करोड़ का कैश है, मगर कंपनी के जो नेगेटिव इशू है वो है कंपनी का कर्जा, 4500 करोड़ का कंपनी के पास कर्जा भी है, मतलब इतना कर्जा कंपनी लेके बैठे हुए हैं। कंपनी जिस तरीके से मार्केट कैपिटलाइजेशन है उसके हिसाब से कर्जा मुझे थोड़ा सा हाई लेवल में लग रहा है, मगर कंपनी का रिटर्न ऑफ इक्विटी एकदम ठीक ठाक लेवल में है। रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड 13 है, थोड़ा सा 15 के आसपास ही है, मतलब एक लो लेवल में ठीक ठाक यहाँ पे दिख रहा है। तो बहुत अच्छा खासा नहीं है मगर एक लेवल में फिर भी दिख रहा है यहाँ पे। तो सेल्स ग्रोथ 44% एंड कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ भी यहाँ पे अच्छा खासा दिख रहा है। तो कंपनी का जितने सारे कॉम्पिटिटर है उसके हिसाब से बात करूँ, कंपनी जिस सेक्टर से बिलोंग करते हैं तो जितने सारे इंफ्रास्ट्रक्चर है आप देख सकते हैं, जितने सारे इंफ्रास्ट्रक्चर है उससे नंबर सिक्स पोजीशन में कंपनी का रैंकिंग है, क्योंकि कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से कंपनी सिक्स पोजीशन में बिलोंग करते हैं। मगर कंपनी का यहाँ पे सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पे आपको हमेशा अच्छा खासा देखने को मिलेगा। इतना अच्छा खासा प्रॉफिट ग्रोथ, सेल्स ग्रोथ हो रहा है, मतलब कंपनी में एक अच्छा खासा तो परफॉर्मेंस जरूर हो रहा है। साथ ही साथ कंपनी का रिटर्न ऑफ इक्विटीज भी थोड़ा सा मुझे ठीक ठाक लगा, रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड भी थोड़ा सा अच्छा खासा यहाँ पे देखने को मिला। अगर कंपनी के पास कर्जा बहुत ज़्यादा है, वन परसेंट का कर्जा है, मतलब कंपनी का जितना अर्निंग है उस मतलब टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन है, तो देखा जाए फिफ्टी परसेंट कर्जा कंपनी के पास है, कंपनी कर्जा लेके बैठे हुए, ये सबसे नेगेटिव न्यूज मुझे लगते हैं। तो प्रोमोटर के पास देखिए सेवेंटी एट परसेंट होल्डिंग है। ये जो प्रोमोटर है वो टोटली गवर्नमेंट है, पब्लिक के पास ट्वेल्व परसेंट, क्योंकि पब्लिक इस टाइप कंपनी में ज़्यादा निवेश करना चाहते हैं तो पब्लिक के पास ट्वेल्व परसेंट, डी एस के पास नाइन परसेंट, एफ आई के पास पॉइंट टू सिक्स परसेंट, अदर्स के पास कुछ भी होल्डिंग यहाँ पे नहीं दिया गया है। तो यहाँ पे एक चीज़ आपको दिखा दूँ, प्रोमोटर के पास मतलब गवर्नमेंट के पास एट्टी सेवन परसेंट होल्डिंग था, जो धीरे धीरे कम करके अभी सेवेंटी एट परसेंट है, मतलब गवर्नमेंट थोड़ा थोड़ा स्टेक बेच रहा है। ये भी एक पॉजिटिव है, क्योंकि देखिए गवर्नमेंट जब पूरा शेयर बेच देंगे पब्लिक सेक्टर में, तब कंपनी में एक रॉकेट की तरह भागने को देखने को मिलेगा। देखिए आईआरसीटीसी में क्या था, एट्टी, एट्टी सेवन परसेंट होल्डिंग था, एट्टी सेवन परसेंट जब होल्डिंग था आईआरसीटीसी उतना अच्छा खासा तेजी नहीं दिखा रहा था। जब गवर्नमेंट ने उस शेयर को बेचा और सिक्सटी फाइव परसेंट, मान के चलिए सिक्सटी फाइव परसेंट होल्डिंग आईआरसीटीसी के ऊपर गवर्नमेंट के पास है, मतलब आईआरसीटीसी के जो शेयर है गवर्नमेंट ने बेचा था, उसके बाद आईआरसीटीसी आप देख सकते हैं किस तरीके से रॉकेट की तरह भागे थे। तो इस कंपनी भी रॉकेट की तरह फ्यूचर के लिए भाग सकते हैं। फिर भी देखिए बात वो तो बात के बाद है, तो आप क्या होगा वो देखना चाहिए। तो आपको साल भर की बात करूँ तो साल भर में अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिलेगा, हर साल में प्रॉफिट ग्रोथ। और कंपनी के जितने सारे प्रोमोटर हैं वो देखिए टोटल जो प्रोमोटर है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है, मैं पहले ही बता चुका हूँ, गवर्नमेंट है। तो मैं एक बात इस कंपनी के बारे में बात करूंगा, वो है कंपनी का जो प्रोमोटर है वो टोटली प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया मतलब गवर्नमेंट है। मतलब गवर्नमेंट जब शेयर बेचेंगे तो वो तो डिस्काउंट देके माल बेचेंगे, तब इस शेयर में अच्छा खासा एक गिरावट देखने को मिल सकता है। तो इसलिए मैं हमेशा कहूँगा इस टाइप कंपनी में निवेश करना चाहते हैं, देखिए सस्ते में आपको माल मिल रहा है, इसका मतलब ये नहीं आप, आप दो लाख तीन लाख चार लाख पाँच लाख इन्वेस्ट कर दीजिएगा। तो आप इस टाइप कंपनी में थोड़ा थोड़ा करके निवेश करिए, जब स्टॉक प्राइस बढ़ेंगे, प्रोमोटर थोड़ा थोड़ा करके शेयर बेचेंगे, तभी आपको इस कंपनी में फ़ायदा मिलने वाला है।
क्योंकि गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनी में आपको निवेश करना ही है तो आपको थोड़ा-थोड़ा करके निवेश करना चाहिए। तो मेरे बात आपको अच्छा लगे कि बुरा लगे वो तो ठीक है, मगर आपको आपका अच्छाई के लिए मैं बता रहा हूँ, आप खुद स्टडी करके देख लेना, इतने सारे पीयूसी सेक्टर है उसी तरीके से परफॉर्मेंस देते रहते हैं। तो आशा करता हूँ सारा जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।